Hi friends, welcome back to my channel komalyp Recipe. आज मैं बना रही हूँ paneer ke parathe, जो कि बहुत ही हेल्दी होते हैं और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं और टेस्टी भी बहुत लगते हैं खाने में। तो फटाफट से पनीर का पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो पनीर का पराठा बनाने के लिए सबसे पहले आटे का डो तैयार करेंगे। सबसे पहले मैंने एक बड़ी कटोरी से एक गमले में आटा ले लिया है, एक कटोरी। उसमें मैंने डाला है स्वाद अनुसार थोड़ा नमक, ताकि थोड़ा नमकीन सा लगे पराठा। और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा अजवाइन। अजवाइन पाचन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो अजवाइन आप ज़रूर डालें। अजवाइन डालने से टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और इसमें मैं थोड़ा डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल, आप चाहे तो घी भी डाल सकते हो। थोड़ा डाल देना है घी और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर ले। मिक्स कर लूँगी मैं इसे अच्छे से और फिर इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो तैयार कर लूँगी मैं। आप बिल्कुल आटे की जैसी, जैसे आप रोटी के लिए आटा तैयार करते हो, डो तैयार करते हो, वैसे ही आपको तैयार करनी है डो। ये देख सकते हो आप, डो मैंने तैयार कर लिया है। बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है और सॉफ्ट भी बहुत नहीं है। इसमें थोड़ा ऑयल लगा के थोड़ी देर के लिए इसे मैं रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी, ढक करके इसे छोड़ दूँगी मैं, कम से कम दस पंद्रह मिनट तक छोड़ दूँगी मैं। और तब तक इधर तैयार कर लेती हूँ मैं स्टफिंग। तो स्टफिंग के लिए मैंने आलू लिया है, दो बॉईल किए हुए आलू है ये, और पनीर लिया है मैंने ढाई सौ ग्राम। और अब इसे मैं कद्दूकस कर लूँगी। आप चाहे तो हाथों की मदद से भी मैश कर सकते हो पनीर को। फिर आलू को मैश कर लूँगी मैं। फिर मैं डाल दूँगी इसमें पनीर को। फिर इसमें थोड़ा नमक डालूँगी स्वाद अनुसार, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा गुलकी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी धनिया पाउडर। फिर इसमें थोड़ा बारीक कटा हुआ प्याज जाएगा और हरी धनिया की पत्ती जाएगी कटी हुई बारीक। और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं। अब दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, तो आटा को देख लेती हूँ मैं। ये देख सकते हो आटा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसकी लोइयाँ तैयार कर लूँगी मैं। अब थोड़ा थोड़ा आटे पे तो लोई पे थोड़ा आटा लगा के इसकी कटोरी बना लूँगी और इसमें स्टफिंग को डाल दूँगी।
और ऐसे चम्मच की मदद से थोड़ा प्रेस करते हुए स्टफिंग भर भर के डालूँगी, तभी तो पनीर दिखाई देगा पराठे में, वरना अगर स्टफिंग आप डालोगे ही नहीं, थोड़ा सा ही डालोगे तो पनीर तो दिखेगा ही नहीं, बस आटा आटा ही रहेगा, रोटी से ही लगेगी। तो स्टफिंग आप अच्छे से भर के डालें, ऐसा भी इतना भी ना डालें कि फट जाए बेलते टाइम। और फिर अच्छे से उसे फोल्ड करके फिर इसे बेल ले। बिल्कुल हल्के हाथों से बेल लूँगी मैं, ताकि ये फटे ना। अब पराठे को सेक लेते हैं। तो तवा चढ़ा दिया था मैंने, तवा गर्म हो चुका है, तो अब इसे सेक लूँगी मैं। ये देख सकते हो आप, आप पराठे को पलटते पलटते हुए अच्छे से सेक लें। बहुत ही अच्छा पराठा बन बनेगा और फुला फुला सा, बहुत ही टेस्टी, गर्मा गर्म, नरम नरम और थोड़ा खस्ता भी बनेगा, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। ये देख सकते हो आप कितना बढ़िया पराठा बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी पराठा बनके रेडी हो चुका है। अब मैं इसे फाड़ के दिखाऊंगी आपको कि पूरा, पूरी इसमें स्टफिंग गई हुई है, पनीर पूरा ही दिख रहा है इसमें। ये देख सकते हो कितनी बढ़िया स्टफिंग इसमें डाली थी मैंने, तो कितना बढ़िया पराठा बना था। और ये देख सकते हो बहुत ही बढ़िया पराठा बनके तैयार। सो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। Thanks for watching my video.